हेलो फ्रेंड्स, Sanju Ki Healthy Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं butterscotch milk और Grapes Jam Milk Shake की रेसिपी शेयर करने आई हूँ। बहुत ही फटाफट ये ड्रिंक तैयार हो जाती है और बहुत पीने में मस्त लगती है। आप वीडियो को प्लीज़ पूरा देखने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ देखिए, मैं बटर स्कॉच में क्रश का इस्तेमाल करूँगी और ये बहुत अच्छी इसकी फ्लेवर होती है, बहुत ही मस्त लगती है, बच्चों को खास करके बहुत ज़्यादा पसंद आता है। अब देखिए, मैं इसको निकाल के दिखाती हूँ। मैं यहाँ इसका इस्तेमाल तीन चम्मच करूँगी। अगर आपको इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है तो इसमें आप चार से पाँच चम्मच ले सकती हैं। मैं इतना ही लूँगी, ये एक गिलास के लिए काफ़ी है और बहुत सुंदर इसका टेस्ट होता है। देखिए, मैं तीन चम्मच इसमें क्रश डाल दी हूँ बटर स्कॉच, बहुत सुंदर से। और ये देखिए, मैं फुल क्रीम दूध बिल्कुल चिल्ड ली हुई हूँ और ये एक गिलास ले रही हूँ और इसको इसमें जार में डाल दूँगी। देखिए इस तरह से। आज मैं हैंड ब्लेंडर का ही इस्तेमाल करूँगी। आप इसी सेम काम को मिक्सी के पॉट में कर सकती हैं। देखिए, एक चम्मच मैं यहाँ चीनी ले ली हूँ। अगर मिठास ज़्यादा पसंद है तो इसकी मात्रा आप दो से तीन चम्मच कर लीजिएगा। और ये कैरेमल है, ये बटर स्कॉच का, वो भी डाल दी, इससे टेस्ट और अच्छा लगेगा। और ये बटर स्कॉच जो है ना एसेंस है, इसमें आप दो बूंद या तीन बूंद डाल दीजिएगा। बस मैं यहाँ दो ही बूंद का इस्तेमाल कर रही हूँ। और ये देखिए, इनालसा का हैंड ब्लेंडर है, मैं इसी में इसको आज बनाऊंगी। और इसी सेम काम को आप मिक्सी के पॉट में भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती, उसमें भी उतना ही फटाफट काम हो जाता है और इसमें भी उतना ही फटाफट काम हो जाता है। देखिए, ये कुछ ही सेकंड में ये तैयार हो जाएगी। ये मिल्क बहुत ही टेस्टी लगती है। और अभी बच्चों का एग्ज़ाम का टाइम है तो मैं यहाँ सिर्फ यहाँ पर जो ली हूँ दूध ठंडी ली हूँ, उसमें आइस का भी इस्तेमाल आप कर सकती है। अभी एग्ज़ाम का टाइम है, तबीयत वगैरह ख़राब ना हो, इसलिए मैं बस ठंडी दूध का ही इस्तेमाल कर रही हूँ, आइस का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। और देखिए, इस गिलास में मैंने इसको डाल दिया इस तरह से। अब बच्चे क्या है ना, इस तरह से आराम से पी लेंगे। और एक कैरेमल भी मैं डाल दी हूँ इस तरह से इसमें थोड़ा सा। अब देखिए, दूसरा ड्रिंक मैं बना रही हूँ। ये मेरी ग्रेप्स की जैम है। मैं कुछ दिन पहले ही वीडियो में बताई थी आपको कैसे बनाना है। बहुत ही टेस्टी बनती है। मैं इसमें एक चम्मच ही ले ली हूँ और चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करूँगी क्योंकि जैम में काफ़ी मिठास है और इसमें जो फ्रूट अभी जो है वो उसमें भी बहुत मिठास थी, मुझे बहुत अच्छी लगी। और इसलिए मैं इसमें ज़्यादा नहीं चीनी उनी कुछ नहीं डाल रही हूँ, सिर्फ जैम और ये दूध चिल्ड ली हूँ दूध, बस इतना सा की हूँ। देखिए इस तरह से, देखिए इसको बस कुछ ही सेकंड में मस्त से ये तैयार हो जाती है। देखिए इस बस इतना ही देर चलाऊंगी, बस ये ड्रिंक मेरी तैयार हो गई है। और ये जो जेम जो है मेरी ग्रेप्स की, अब इसको देखिए मैं ग्लास के अंदर इस तरह से बीच बीच में डाल दूँगी हल्का सा, इस तरह से देखिए तो क्या देखने में भी बहुत सुंदर लगेगी और पीने में भी बहुत अच्छी लगेगी। इस तरह से मैं पीती हूँ और बच्चों को भी देती हूँ तो बहुत अच्छा लगता है उन्हें। और देखिए आप इसके ऊपर क्या आइस का इस्तेमाल कर सकती हैं, मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि अभी एग्ज़ाम का टाइम है, थोड़ा तबीयत वगैरह ख़राब होने का डर रहता है। आप इसको आइस का यूज इसके ऊपर कर सकती हैं, इसमें डाल सकती हैं जितना ठंडा पसंद आता है। देखिए मेरी ग्रेप्स की मिल्क शेक तैयार हो गई है, कितनी मस्त लग रही है। जितनी ये देखने में अच्छी लग रही है ना, उतना ही ज़्यादा ये पीने में अच्छी लगेगी आपको। एक बार इस तरह से आप बना के ज़रूर देखिएगा। अगर आपको मेरा दोनों वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.